आपको की लाइव माच में अमेरिकी अडल्ट स्टार की एंट्री डेनी डेनियल्स ने कहा मुझे टीम में ले कोच पाकिस्तान और न्यूजिलेंड के बीच चल रहे दूसरे टेस्ट से तीसरे दिन पाकिस्तानी कमेंटेटर ने एक ऐसी गलती कर दी जिसका वीडियो सोशल मेडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है अगर हम आप से कहें की लाइव मैच के दौरान अमेरिकी अडल्ट स्टार का नाम गुंज रहा था तो शायद आप हैरान हो जाएंगे लेकिन ये बिल्कुल सच है बेशक ये बाजीत खान की जुबान फिसलने के कारण हुआ मगर लाइव मैच में हुआ तो सही आखिर मैच के दौरान बाजीत के जुबा पर अमेरिकी अडल्ट स्टार का नाम कैसे आ गया दर असल ये पूरी कहानी है पाकिस्तान और न्यूजिलन्ड के बीच खेले जा रहे कराची टेस्ट की पाकिस्तानी कमेंटेटर लाइव मैच में कमेंटरी कर रहे थे पाकिस्तानी खेलाईग ने लिया अडल्ट स्टार का नाम इस दौरान वाजीत खान ने लाइव मैच में न्यूजिलन्ड के पुर्व खेलाडी का नाम लेने के बजाए अडल्ट स्टार का नाम ले लिया वाजित खान को डेनी मौरसिन का नाम लेना था लेकिन वो डेनी डेनियल्स बोल गए फिर क्या था इस मज़ेदार वाकिया का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है और पूर्व क्रिकेटर जम कर ट्रोल हो रहे है इसकी शुरुवात पाकिस्तानी कमेंटेटर वाजित खान की जुबान फिसलने से हुई जिन्होंने पूर्व की टीवी खिलाडी और साथी पैनलिस्ट डेनी मौरसिन को अडल्ट स्टार डेनी डेनियल्स के साथ बदल दिया ये वीडियो ट्रेन करने की एक और वज़य है क्योंकि इसे खुद एडल्स्टार ने एक मज़िदार कैप्शन के साथ शेयर किया है जैसे ही ये क्लिप वाइरल हुई डेनी ने वीडियो का जवाब देते हुए कहा मुझे टीम में रखो कोच बतादे की वाजिद खान फुल टाइम कमेंटेटर है वाजिद पाकिस्तान के लिए एक टेस्ट और पांच वंडे मैच खेल चुके है वाजिद का करियर छे इंटरनेशनल मैचों के बाद ही खत्म हो गया वैसे वाजिद ने पाकिस्तान में 151st क्लास मैच खेले इसके अलावा उन्होंने 112 लिस्टे और 17 T20 मैच भी खेले है तेस्ट क्रिकेट में कुछ उच्चितन दस्वे क्रिकेट का उल्ले करते हुए पाकिस्तान के कमेंटेटर ने गलती से डैनी मौर्सिन को डैनी डैनियल् में संदर्भित किया इसका वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रहा है जिसके बाद पाकिस्तान सोशल मीडिया पर ट्रोल हो रहा है बुरी तरीके से और भारती एफैंस भी इस मामले में जम कर मिम्स शेयर कर रहे हैं जी हां तो इसी के साथ मैं लूँगी एनुम किट में और ने खबरे जानने के लिए हमारे साथ बने रहे हैं तब तक के लिए नमस्कार